नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS. मैं हूं आपके साथ दीपिका ओझा। चलिए शुरुआत करते हैं खबरों की। रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध लगातार जारी है। इस बीच भारत सरकार की ओर से एक एडवाइजरी जारी की गई है। इसमें यूक्रेन के खार्किव में मौजूद सभी भारतीयों को तुरंत शहर छोड़ देने के निर्देश दिए गए हैं। एडवाइजरी में कहा गया है कि खार्किव को तुरंत छोड़ देना चाहिए, जल्द से जल्द पिशोचिन और बाबे के लिए आगे बढ़ें। भारतीय समय के अनुसार सभी भारतीयों को आज रात साढ़े नौ बजे तक हर हाल में शहर छोड़ देने को कहा गया है। यूक्रेन में रूस लगातार हमले कर रहा है। इस बीच वहां की स्थिति भयावह बनी हुई है। हजारों की संख्या में भारतीय यूक्रेन में फंसे हुए हैं, जिन्हें ऑपरेशन गंगा के तहत यूक्रेन के आसपास के देशों में रेस्क्यू किया जा रहा है। तिरंगे के साथ आ रहे भारतीयों को जल्द से जल्द यूक्रेन से निकाला जा रहा है। अब इसी बीच खबर आ रही है कि भारतीयों के साथ-साथ यूक्रेन में फंसे पाकिस्तानी और तुर्की के लोग भी भारतीय झंडे का इस्तेमाल कर रहे हैं। यूक्रेन से निकलने के लिए पाकिस्तानी और तुर्की लोग तिरंगे का सहारा ले रहे हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों को विस्तार से जानने के लिए हमारी वेबसाइट www.tnpnews.in पर विजिट करें। धन्यवाद।